हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study our life में। तो आज से एडुटेरिया का BPSC का जो प्रीवियस ईयर बुक है वो सर का आ गया है, तो उसका प्रैक्टिस आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं। जो आज का पहला सेट होगा हमारा डेढ़ सौ क्वेश्चन होगा। तो आप लोग कोशिश करें कि हमारे आंसर करने से पहले आप लोग आंसर कर ले। और ये बहुत अच्छी सेट है, इतना अच्छा सेट आपको सही में कहीं नहीं मिलेगा, कोई भी बुक में इतना अच्छा कंटेंट्स नहीं मिलेगा। एक बार आप देख सकते हैं जैसे कि इतना कितना अच्छा टॉपिक वाइज दिया हुआ है। सबसे पहले एनसीएंट से आपको क्वेश्चन मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसमें शुरू करते हैं बिना देर किए हुए आज का वीडियो। और पहला क्वेश्चन रहा ये, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो पहला क्वेश्चन जो है एनसीएंट से है। इसमें दिया हुआ है निम्न में से किस हड़प्पन नगर में जूते हुए खेतों के निशान मिले हैं। तो ऑप्शन में है कालीबंगन, धौलावीरा, मोहनजोदड़ो, लोथल, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, कालीबंगन। तो सिंधु सभ्यता का खोज कब हुआ था? 1921 में। किसने किया था? तो दयाराम सहनी खोज किए थे। और ये सिंधु सभ्यता कहाँ है? तो रावी नदी के तट पर। और कालीबंगन कहाँ पड़ता है? तो ये राजस्थान में पड़ता है। कहाँ? राजस्थान में पड़ता है, ठीक है। तो इतना आप लोग याद रखेंगे। और वहीं से क्या चीज़ का हड़प्पन नगर के जूते हुए खेत का साक्ष्य मिला है। और सिंधु घाटी सभ्यता से नर्तकी के कांस्य मूर्ति का भी साक्ष्य मिला है, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, त्रिरत्न या तीन रत्न जैसे सटीक ज्ञान संबंधी आस्था और सटीक क्रिया निम्न में से किससे संबंधित है? क्वेश्चन है त्रिरत्न या तीन रत्न जैसे सटीक ज्ञान, सच्ची आस्था और सटीक क्रिया निम्न में से किससे संबंधित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जैन धर्म। यह जैन धर्म से संबंधित है। तो आपको पता होगा कि ये त्रि त्रिरत्न था इनका। कौन? सटीक ज्ञान, सच्ची आस्था, सटीक क्रिया का संबंध जैन धर्म से है। और यह त्रिरत्न कहलाता है जैन का, ठीक है। और जैन जैन के चौबीसवें तीर्थकर कौन थे? महावीर थे। चौबीसवें तीर्थकर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रखेंगे। चौबीसवें तीर्थकर कौन थे? महावीर। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन में है, इनमें से किस शासक ने चतुर्थ बौद्ध संगति कश्मीर में आयोजित की? तो चतुर्थ बौद्ध संगति किसके शासनकाल में हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कौन? ऑप्शन नंबर सी, कनिष्क के शासनकाल में। प्रथम बौद्ध संगति जो राजगीर राजगृह में हुआ था वो अजातशत्रु के शासनकाल में कब हुआ था? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व। द्वितीय बौद्ध संगति जो हुआ था वैशाली में कालाशोक के शासनकाल में। और तृतीय जो हुआ था, तृतीय हुआ था पाटलिपुत्र में अशोक के शासनकाल में। और चतुर्थ जो हुआ था बौद्ध संगति वो बिहार से बाहर कहाँ? कुंडलवन में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता किसने किया था? कनिष्क किए थे, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस भारतीय दर्शन ने परमाणु सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो भारतीय दर्शन परमाणु सिद्धांत का प्रतिपादन किए थे, ये ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा डी, वैशेषिक। कौन से? वैशेषिक। और इन्होंने प्रतिपादित किया था। और न्याय किसका है? न्याय जो है वो गौतम बुद्ध का है, न्याय गौतम बुद्ध का है, योग पतंजलि का है। उसके बाद सांख्य जो है, सांख्य दर्शन, उनका संबंध कपिल मुनि से है, ठीक है। तो ऐसे आप लोग याद रखेंगे। उसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच, किस दिल्ली सुल्तान ने रक्त एवं लौह की नीति अपनाई थी? तो दिल्ली सुल्तान में इसका सही आंसर हो जाएगा बलबन था, जो लौह एवं रक्त की नीति को अपनाया था, ठीक है। और राज दरबार में सिजदा एवं पैबोस प्रथा का शुरुआत भी बलबन किया था। कौन कौन सा प्रथा? सिजदा एवं पैबोस प्रथा। क्वेश्चन नंबर छह है, कौन सा मध्यकालीन भारतीय साम्राज्य व्यापक स्तर पर स्थानीय स्वशासन के लिए प्रसिद्ध था? कौन सा मध्यकालीन भारत भारतीय साम्राज्य व्यापक स्तर स्थानीय के लिए स्वशासन के लिए प्रसिद्ध था? तो वो था चोल साम्राज्य। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही आंसर। तो चोल वंश का संस्थापक कौन था? विजयालय था। और इसकी राजधानी कहाँ थी? तंजौर थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात है, पिट्राड्यूरा जिसको परचिनकारी बोलते हैं, निम्न में से किससे संबंधित है? तो ये इस, ये इसका संबंध किससे है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दीवारों में अर्धकीमती पत्थर जड़कर फूलों की नक्काशी करना, उससे संबंधित है पिट्राडुरा। पिट्राडुरा के बारे में हमको समझते हैं। पिट्राडुरा से तात्पर्य है कि दीवारों की अर्धकीमती पत्थर जड़कर फूलों की नक्काशी करना पिट्राडुरा इंडो इस्लामिक वास्तुकला का उदाहरण है। किसका? इंडो इस्लामिक का, ठीक है। और ये जो है कटे जड़े हुए, तरासे हुए, चमकाए हुए रंगीन पत्थरों के टुकड़े से चित्रकारी की जाती है और यह एक सजावटी कला है। तो क्या है ये? पिट्राड्यूरा एक सजावटी कला है। क्वेश्चन नंबर आठ है, किस मुगल शासक ने चित्रकारी के लिए कारखाना बनवाए थे? तो कौन सा मुगल शासक था जो चित्रकारी के लिए कारखाना बनवाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अकबर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ, इनमें से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सक्रिय भाग लिया था? तो सक्रिय भाग लिया था तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो ये सही है। नाना साहब कानपुर से थे, बेगम हजरत महल लखनऊ से थी, मौलवी अहमदुल्ला फैजाबाद से थी और बे, बेगम जिन्नत महल जो थी वह दिल्ली से थी।
तो सब सही है। क्वेश्चन नंबर दस है, किस अधिनियम के बारे में जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि हमें एक ऐसी कार दी गई थी जिसमें सब जिसमें सब ब्रेक थे किंतु इंजन नहीं था? तो ये जो कौन से अधिनियम के तहत कहे थे जवाहरलाल नेहरू, ये जवाहरलाल नेहरू का कथन था या कौन सा अधिनियम था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1935 का अधिनियम, ऑप्शन नंबर डी। तो 1935 का जो अधिनियम था उसमें जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि यह एक ऐसी कार है जिसमें ब्रेक तो है परंतु इंजन नहीं है। यह अधिनियम जो था वो भारत संघीय व्यवस्था पर जोर दिया, लेकिन भारत की स्वतंत्रता में विषय को मौन रहा। इसके कारण भारतीयों द्वारा इसकी आलोचना की गई थी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, दांडी यात्रा कितने दिन चली थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दांडी यात्रा जो था वो 24 दिन चला था और यह प्रारंभ हुआ था 12 मार्च 12 मार्च 1930 को। कहाँ से? साबरमती आश्रम से, साबरमती आश्रम से। और यह 6 अप्रैल 1930 को समाप्त हो गया था। 12 मार्च को शुरू हुआ था और 6 अप्रैल को 1930 में यह समाप्त हो गया था। और इसे नमक सत्याग्रह से के नाम से भी जाना जाता है। दांडी मार्च को ही नमक सत्याग्रह के नाम से भी जाना जाता है। और यह यात्रा जो था वो नमक पर लगाए गए अवैध कर के, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 है, प्रसिद्ध गीत सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है के रचयिता कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, इनमें से कोई नहीं और इनमें से एक से अधिक। क्योंकि राम प्रसाद बिस्मिल्लाह जो थे वो इस गीत को गाए थे, लेकिन इसके रचयिता जो थे वो राम, इसके रचयिता जो थे वो बिस्मिल आजिम अजीमाबादी थे। कौन? बिस्मिल अजीमाबादी, अजीमाबादी थे इसके रचयिता। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह में है, बंगाल विभाजन के प्रत्याघात के रूप में कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? तो बंगाल विभाजन के प्रत्याघात के रूप में जो आंदोलन शुरू हुआ था वो था स्वदेशी आंदोलन। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही आंसर। तो स्वदेशी आंदोलन कब शुरू हुआ था? 19 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन की घोषणा जब की गई थी तो 16 अक्टूबर 1905 को यह लागू हुआ गया, हो गया था। मतलब 16 जुलाई 1905 को इसका घोषणा किया गया था, लेकिन 16 अक्टूबर 1905 को यह लागू हो गया था। और बंगाल विभाजन के विरुद्ध में संपूर्ण देश में स्वदेशी आंदोलन मनाया गया था, बंगाल विभाजन के विरुद्ध में ही मनाया गया था। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर चौदह, इनमें से 1945 से 46 में दिल्ली में हुए आईएनए के मुकदमों के पक्ष में पेश हुई वकील थे।
कौन? Option number B, Bhulabhai Desai. Bhulabhai Desai जो थे वो आज़ाद हिंद फौज के अधिकारी कर्नल प्रेम सहगल, कर्नल गुरुबख्श सिंह तथा मेजर जनरल शहनवाज खान पर 1945 से 46 में संयुक्त रूप से मुकदमा चलाए थे और इनके पक्ष में भूला भाई देसाई ने वकालत की थी। किसके पक्ष में? भूला भाई देसाई ने। तो ये दिल्ली में I N A के मुकदमे के रूप में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह, सॉरी पंद्रह। मैडम भिकामी भिक, मैडम कामा ने भारत की तिरंगी स्वतंत्रता ध्वज को कहाँ फहराया था? तो सबसे पहले मैडम भिकाजी कामा जो थी वो अपने तिरंगे झंडा को कहाँ फहराई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा स्टूटगार्ट। कहाँ? Stuttgart, option number C. Madam Cama ने भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के प्रतीक के रूप में 22 अगस्त 1907 को जब सातवां अंतर्राष्ट्रीय कांग्रेस था को स्टूटगार्ट भारत का प्रथम राष्ट्रीय ध्वज फहराई थी। कौन? मैडम भिकाजी कामा। और भारतीय स्वतंत्रता की जननी भी इन्हीं इन्हीं को कहा जाता है। किसको? भारतीय स्वतंत्रता की जननी किसको कहा जाता है? तो मैडम भिकाजी कामा को, इनका पूरा नाम है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्न में से कौन सी जोड़ी सही है? निम्न में से कौन सी जोड़ी सही है? विनोबा भावे द्वितीय व्यक्तिगत सत्याग्रही, C R Das Deshbandhu, William Wedderburn 1907 के कांग्रेस सभापति, श्यामजी कृष्ण वर्मा पेरिस में इंडियन हाउस के संस्थापक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, C R Das Deshbandhu सही सही है, ठीक है। उसके बाद है व्यक्ति व्यक्तिगत सत्याग्रह के लिए चुने जाने वाले प्रथम सत्याग्रही कौन थे? विनोबा भावे प्रथम सत्याग्रही व्यक्तिगत सत्याग्रह के लिए चुने गए थे, ठीक है। और चित्तरंजन दास देशबंधु के उपनाम से जाने जाते थे। श्याम कृष्ण वर्मा ने लंदन में इंडियन हाउस की स्थापना की थी। श्याम किसने? लंदन में, ना कि पेरिस में, ठीक है। 1905 में, कब? 1905 में किए थे। उस ये हो गया। और 1907 में सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? तो रास बिहारी बोस। क्वेश्चन नंबर 17 में है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा किस दिन को पूर्ण स्वराज दिवस घोषित किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 26 जनवरी 1930 को, 26 जनवरी 1930 को पूर्ण स्व, पूर्ण स्वराज दिवस घोषित किया गया था। राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वराज दिवस घोषित किया गया था 26 जनवरी 1930 को। तो वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन के दौरान समाजवादी नेता जवाहरलाल नेहरू ने लाहौर में रावी नदी के तट पर राष्ट्रीय ध्वज को फहराया और 26 जनवरी 1930 को क्या किए कि राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा पूर्ण स्वराज दिवस के रूप में मनाने की घोषणा कर दिया गया।
उसके बाद है अगला क्वेश्चन, बंगाल में दुशासन प्रणाली किसके द्वारा लागू की गई थी? तो बंगाल में जो दुशासन लाया गया था वो option number C Robert Clive के द्वारा। तो रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा 1765 में बंगाल में दुशासन प्रणाली को लागू किया गया और इसे 1772 में वॉरेन हेस्टिंग के द्वारा समाप्त किया गया था। तो किसके द्वारा? वॉरेन हेस्टिंग ने इसको समाप्त किया था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, इनमें से किसने अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में आयोजित धर्म संसद में भाग लिया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा Swami Vivekananda, option number B. तो आपको पता होगा कि 11 सितंबर अठारह सौ तिरानवे को शिकागो जो अमेरिका में आयोजित किया गया था धर्म सम्मेलन, स्वामी विवेकानंद ने भारत का प्रतिनिधित्व किया था। इस सम्मेलन में दुनिया भर के धर्म प्रतिनिधियों ने इसमें हिस्सा लिया था। और स्वामी विवेकानंद का बचपन का नाम क्या था? तो नरेंद्र दत्त। इन्हें भारत का आध्यात्मिक गुरु भी माना जाता है। और अठारह सौ संतानवे में रामकृष्ण मिशन का भी स्थापना किए थे स्वामी विवेकानंद ही। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 20 में है, 1923 में स्वराज पार्टी का गठन किसने किया था? तो स्वराज पार्टी का गठन किया था सी आर दास एवं Motilal Nehru. Option number C हो जाएगा इसका सही आंसर। कब? 1923 में किए थे, ये भी याद रखेंगे। और असहयोग आंदोलन की समाप्ति के बाद क्या किए थे? तो कांग्रेस के विभिन्न नेता जो थे वो असंतोष थे और इसी के विवाद को लेकर मोतीलाल नेहरू और चित्तरंजन दास ने अलग स्वराज पार्टी का गठन किया, जिसका मुख्य उद्देश्य क्या था? तो व्यवस्थापिकाओं सभाओं में प्रवेश कर सरकार की नीतियों को आलोचना करना था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर 21 में है, प्रसिद्ध नाटक नील दर्पण जिसमें इंडिगो इंडिगो की खेती करने वाले किसानों का दमन का चित्रण किया गया की रचना किसने की? तो इसका सही आंसर हो जाएगा Dinabandhu Mitra, option number D. Dinabandhu Mitra का एक नाटक रचनाकार कौन सा? नील दर्पण नाटक के रचनाकार कौन है? दीनबंधु मित्र। यह नाटक जो था वो नील विद्रोह अठारह सौ उनसठ पर आधारित था। किस पे? नील विद्रोह पर आधारित था। ठीक है, उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 22, 1760 का प्रसिद्ध वांडीवास का युद्ध अंग्रेजों द्वारा किसके खिलाफ लड़ा गया था? तो 1760 का जो वांडीवास का युद्ध था वो फ्रांसीसी के विरुद्ध लड़ा गया था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही आंसर। 22 जनवरी 1760 को अंग्रेज तथा फ्रांसीसियों के मध्य वांडीवास का युद्ध हुआ था, अंग्रेज और फ्रांस के फ्रांसीसी के बीच। क्वेश्चन नंबर 23 में है, निम्न में से किस अधिनियम ने भारत में पृथक निर्वाचन मंडल का आरंभ किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भारतीय परिषद अधिनियम 1909 में क्या किया के द्वारा किया गया था, प्रथम निर्वाचन मंडल का किया गया था। और इस अधिनियम में मार्ल मिंटो सुधार के नाम से भी जाना जाता है। इसको क्या किस नाम से जाना जाता है? तो मार्ल मिंटो के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौबीस में है 1831 में बुद्धो भगत के नेतृत्व में कोल विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ था? तो कोल विद्रोह जो हुआ था, इसका सही आंसर हो जाएगा सी भूमि। कहाँ? सी भूमि। तो कोल विद्रोह सी भूमि के क्षेत्र में हुआ था और इस विद्रोह के नेता कौन थे? तो बुद्धो भगत एवं मदारी महतो थे। और विद्रोह जो था 1831 से 32 में हुआ था। 1831 से 32 तक चला था। क्वेश्चन नंबर 25 है, निम्न में से किस कॉलेज में गांधी जी ने पढ़ाई की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Shyamlal Das college Bhavnagar में गांधी जी ने पढ़ाई की थी, जो कहाँ है? राजकोट में। और मैट्रिक पास होने के बाद उन्होंने भावनगर के श्यामलाल दास कॉलेज में पढ़ाई की। उसके पश्चात उन्होंने इंग्लैंड जाके अपनी आगे की पढ़ाई की। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 26 है, बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री जो थे वो श्री कृष्ण सिंह थे। और बिहार के कब? उन्नीस सौ सैंतीस में गठित हुआ था। प्रथम कांग्रेसी मंत्रिमंडल के मुख्यमंत्री थे, ये कांग्रेस के थे। कब? उन्नीस सौ सैंतीस में। और स्वतंत्रता के पश्चात 1946 से लेके 1961 तक के वो मुख्यमंत्री थे। और श्री कृष्ण सिंह को बिहार केसरी के नाम से भी जाना जाता है। बिहार केसरी के नाम से किसको जाना जाता है? तो श्री कृष्ण सिंह को। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 27 में है, बिहार में कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन रखा गया था कहाँ? तो बिहार में कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन रखा गया था पटना में। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही आंसर। कब? 1912 में बांकीपुर के पटना में। 1912 में बांकीपुर पटना में कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन बिहार में हुआ था। और इसकी अध्यक्षता कौन किए थे? तो इसकी अध्यक्षता जो किए थे आर एन मधोलकर किए थे। अगला क्वेश्चन है, जयप्रकाश नारायण को कौन सी उपाधि दी गई थी? तो जयप्रकाश नारायण को लोकनायक की उपाधि दी गई थी, लोकनायक। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही आंसर। तो जयप्रकाश नारायण को लोकना लोकनायक के उपनाम से भी जाना जाता है। और 1974 में इंदिरा इंदिरा सरकार के खिलाफ संपूर्ण क्रांति का नारा दिए था। और 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इन्होंने आज़ाद दास्ता का गठन किया। और 1948 में भारत सरकार द्वारा इन्हें भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया था। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर 29 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 है, बिहार का स्थापना, बिहार की स्थापना कब की गई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बिहार की स्थापना 1912 में हुआ था। ठीक है, जब बंगाल से पृथक कर बिहार राज्य अलग हुआ था तो पूर्णतः जो था वो बिहार अपने स्वरूप में आ गया था। कब? 22 मार्च 22 मार्च 1912 से बिहार पूर्णतः अलग हो गया था बंगाल से। और उसके बाद 1936 में उड़ीसा को बिहार से अलग किया गया और 2002 में झारखंड को बिहार से अलग किया गया था और 22 मार्च को बिहार दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। ठीक है, ये इतना भी याद रखेंगे आप लोग। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 30 में है, बिहार में तिनकठिया पद्धति में नील की खेती के लिए भूमि का कितना भाग अमानत रखा जाता था? तो तिनकठिया विद्रोह जो था उसके लिए तीन बटा बीस, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। ये बिहार के चंपारण में किसान तिनकठिया पद्धति से शोषित थे और इस पद्धति के अनुसार किसानों को अपनी भूमि का 20 कट्ठे जमीन पर तीन कट्ठे नील की खेती करना अनिवार्य होता था। तो गांधी जी द्वारा चलाए गए यह चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? 1917 के पश्चात पद्धति को समाप्त कर दिया गया था। 1917 के बाद इसको खत्म ही कर दिया गया था। ये शुरू किसके द्वारा हुआ था? तो महात्मा गांधी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 31 में है, रामविलास पासवान ने अपना राजनीतिक सफर किस राजनीतिक दल से प्रारंभ किया था? तो रा, रामविलास पासवान जो थे वो संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी के पार्टी से थे। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर संयुक्त socialist party, option number C. तो बिहार के प्रसिद्ध नेता थे रामविलास पासवान और अपनी राजनीतिक जीवन की शुरुआत यह संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी से किए थे और वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में पहली बार बिहार विधानसभा का चुनाव इसी पार्टी जीते थे और रामविलास पासवान 2000 में लोक जनशक्ति पार्टी की स्थापना की। फिर रामविलास पासवान का निधन कब हुआ था? 8 अक्टूबर 2020 को। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 32, बिहार के राजनीतिक स्वर्गीय रघुवंश प्रसाद सिंह पहली बार किस लोकसभा के लिए निर्वाचित हुए थे? तो ग्यारहवीं लोकसभा के लिए निर्वाचित कौन हुए थे? तो बिहार के राजनीतिक स्वर्गीय रघुवंश प्रसाद सिंह, ये जो थे उन्नीस सौ छियानवे में एक कब उन्नीस सौ छियानवे में ग्यारहवीं लोकसभा हेतु चुने गए थे और मनरेगा मैन के नाम से भी इनको जाना जाता है। क्या? मनरेगा मैन। किसको? रघुवंश प्रसाद सिंह को। अगला क्वेश्चन है, चंपारण में इंडिगो के किसान की दशा की ओर गांधी जी का ध्यान किसने आकर्षित किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा Ram Prasad, sorry Ram Rajkumar Shukla, option number D. तो चंपारण के किसान की समस्याओं को लेकर यही उठे थे राजकुमार शुक्ल और वहाँ के गांधी जी से मुलाकात फर्स्ट टाइम किए थे और किसानों की समस्या से अवगत कराए थे। और गांधी जी तथा राजकुमार शुक्ला का प्रथम मुलाकात जो है वो 1916 में कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में हुई थी और गांधी जी ने सत्याग्रह का प्रथम प्रयोग चंपारण से ही किए थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 34 में है, प्राचीन महाजनपद मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 34 का ऑप्शन नंबर ई, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक, क्योंकि प्राचीन प्राचीन महाजनपद मगध की जो राजधानी थी वो मगध की राजधानी राजगृह थी। कहाँ? राजगृह थी। और उदयन अपन इसका संस्थापक था। कौन? उदयन जो था, उदयन वो इसका संस्थापक था। इतना याद रखेंगे। और मगध महाजनपद की स्थापना बृहद्रथ किया था। कब? मतलब ये बृहद्रथ किया था। सोलह महाजनपद में सबसे शक्तिशाली महाजनपद था ये, ठीक है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर पैंतीस, स्वामी सहजानंद निम्न में से किससे संबंधित थे? तो स्वामी सहजानंद थे वो बिहार के, बिहार में किसान आंदोलन से संबंधित थे। बिहार में किसान आंदोलन से संबंधित स्वामी सहजानंद थे। और स्वामी सहजानंद बिहार के प्रसिद्ध किसान नेता थे और 1928 से उन्नीस सौ उनतीस में प्रांतीय किसान सभा का गठन भी किए थे और 1936 में लखनऊ में ये अखिल भारतीय किसान सभा का गठन किए थे। कब? 1936 में। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर 36 है, निम्न में से सॉरी निम्न में से भारत में गांधी का प्रथम सत्याग्रह आंदोलन था जिसमें उन्होंने सबनीय अवज्ञा आंदोलन का प्रयोग किया। वो कौन सा आंदोलन था जो गांधी जी का भारत का प्रथम सत्याग्रह था आंदोलन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा चंपारण। ठीक है, तो चंपारण में सत्याग्रह शुरू किए थे सबसे पहला बार और सर्वप्रथम 1917 में। कब? 1917 में सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रयोग किए थे और चंपारण सत्याग्रह के बाद ही महात्मा गांधी को भारत राजनीति में प्रत्यक्ष रूप से आए थे। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर सैंतीस, बिहार में अठारह के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो बिहार में अठारह के विद्रोह का जो नेतृत्व किए थे वो कुंवर सिंह थे। बिहार से कौन थे? Kunwar Singh. Option number C हो जाएगा। नाना साहब कानपुर से थे, उसके बाद कुंवर सिंह बिहार से थे, तात्या टोपे जो थे वो कानपुर से थे, तात्या टोपे भी कानपुर से ही थे, नाना साहब के सहयोगी थे ये। और ये क्या कहते हैं, मौलवी अहमदुल्ला जो थे ये थे लखनऊ, ये लखनऊ से थे। ठीक है, इतना याद रखेंगे। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर अड़तीस, जनजाति और जिले के निम्न जोड़ों में कौन सा जोड़ा सही नहीं है? संथाल, बांका, मुंडा, जमुई, उरांव, सुपौल, खरवार, भागलपुर। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। कौन हो जाएगा इसका सही आंसर? Option number B. तो पूछ रहा है जोड़ा सही नहीं है, यही ना क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे, जोड़ा सही नहीं, एक मिनट, सही नहीं है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मुंडा जमुई। बाकी संथाल का बांका सही है, उरांव का सुपौल सही है, खरवार का भागलपुर सही है। मुंडा की जो जनजाति है वो कौन है? मुंडा की, मुंडा कहाँ की जनजाति, मतलब सॉरी, मुंडा जनजाति का विस्तार उत्तरी बिहार के कुछ जिलों में है, जो बिहार के कटिहार में पड़ता है, ना कि जमुई में, ठीक है। उसके बाद है उनचालीस नंबर क्वेश्चन, बिहार राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र की तुलना में समस्त वन क्षेत्र का प्रतिशत है कितना है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सेवन पॉइंट सेवन सिक्स, जो ऑप्शन में नहीं है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा option number E. Option number E हो जाएगा इसका आंसर। तो वन रिपोर्ट 2019 जो आया था उसमें बिहार में वनों का आवरण जो है वो तिहत्तर सौ पाँच वर्ग किलोमीटर है। कितना? तिहत्तर सौ पाँच वर्ग किलोमीटर है और प्रतिशत में पूछे लगभग तो seven point seven six percent है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चालीस में है, निम्न में से किस जिले में बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा निम्न में से किस जिले में बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? तो वो है पश्चिमी चंपारण। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? पश्चिमी चंपारण में। इसका नाम क्या है? वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान टाइगर रिसर्च के लिए प्रसिद्ध है। और इसकी स्थापना कब हुआ था? तो 1978 में, और ये गंडक के किनारे है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस में है, बिहार में प्रभावित होने वाली निम्न नदियों में से उत्तर की ओर प्रभावित होने वाली नदी कौन सी है? तो उत्तर की ओर प्रभावित होने वाली नदी जो है इसके, इसमें बागमती, कोसी, कमला, गंडक, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, क्योंकि सभी नदी जो है उत्तर की दिशा से दक्षिण की ओर प्रभावित होती है। यह सभी नदियां हिमालय हिमालयन नदियां हैं। यह नेपाल में हिमालय से निकलकर बिहार में प्रवेश कर गंगा की सहायक नदियां बन जाती है, इसलिए इसका आंसर इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बयालीस में है, बिहार के निम्न जिलों में किस बिहार के निम्न जिलों में से किस जिले में ही पिंटोमोंट स्पैम्प मिट्टी पाई जाती है? तो इसका सही आंसर होगा पश्चिमी चंपारण। पश्चिमी चंपारण में पिटमेंट स्वैम्प स्वैम्प मिट्टी पाई जाती है, ठीक है। तो ये मिट्टी जो है बिहार के पश्चिमी चंपारण में पाई जाती है और ये जो है धान की खेती के लिए सबसे उत्तम है। किसके लिए? धान की खेती के लिए।
क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, बिहार के निम्न प्रशासनिक विभागीय जोड़ों में किस जोड़े से गंगा नदी नहीं बहती है? तो गंगा नदी जहाँ से नहीं बहती है वो कोसी और मगध, ये इसका जोड़ा गलत है। ऑप्शन नंबर डी जो है ये गलत है। बाकी कोसी मगध के प्रशासनिक क्षेत्रों में गंगा नदी नहीं प्रभावित होती है, ठीक है। गंगा नदी बिहार के बारह जिलों से होकर गुजरती है। कौन कौन जिला है बारह जिला? बक्सर है, भोजपुर है, सारण, पटना, वैशाली, समस्तीपुर, बेगूसराय, मुंगेर, खगड़िया, कटिहार, लखीसराय और भागलपुर। तो ये बारह जिले से होकर गंगा गुजरती है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस में है, वर्ष 1932 में बिहार के पटना शहर में कौन सी कंपनी ने अपनी फैक्ट्री स्थापित की थी? तो चौवालीस का आंसर हो जाएगा Dutch East India Company. Dutch East India Company जो था उन 1632 में बिहार के पटना शहर में अपनी कंपनी स्थापित की थी, ठीक है। और यह मुख्यतः चीनी, शोरा, सूती वस्त्र, अफीम के लिए प्रसिद्ध था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 45 देखते हैं, बिहार सरकार ने अगस्त 2018 में एक नई योजना सतत जीविकोपार्जन योजना शुरू की। इस योजना का उद्देश्य है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक, क्योंकि सतत जीवों को जीवो जीव जीविकोपार्जन योजना की शुरुआत बिहार सरकार द्वारा शराबबंदी के कारण प्रभावित परिवारों को पुनर्वास के लिए किया गया था। इसके अंतर्गत प्रभावित लोगों को स्वयं रोजगार का अवसर प्रदान किया जाता था, ठीक है। तो ये शराब से संबंधित था, इसको याद रखेंगे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सोलह छियालीस में है, बिहार सरकार ने सात निश्चयों में निम्न में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? महिला रोजगार, साफ पीने का पानी, सभी परिवारों को बिजली आपूर्ति, बाल कल्याण, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो इसका सही आंसर जो हो गया वो बाल कल्याण, ऑप्शन डी। ये सरकार जो सात निश्चय प्लान जो लाए थे उसमें 2016-17 के लिए उसकी शुरुआत की गई थी। और ये इसमें क्या क्या था? तो आर्थिक हल युवाओं का बल पहला था, दूसरा आरक्षित रोजगार महिलाओं का अधिकार, तीसरा घर घर बिजली लगातार, चौथा घर घर नल का जल, और पांचवा था घर हर घर पक्की गली नलियां, छठा था शौचालय निर्माण, घर का सम्मान, और सातवां था अवसर बढ़े आगे बढ़े, ठीक है। तो ये बाल कल्याण से संबंधित नहीं था। सैंतालीस में है, बिहार के प्रति व्यक्ति शुद्ध घरेलू उत्पाद स्थिर कीमतों पर देश की तुलना में कम है, वर्ष 2018 से 19 में था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
राष्ट्रीय औसत 33 परसेंट। कितना था? 33 परसेंट था। तो बिहार के प्रति व्यक्ति शुद्ध घरेलू उत्पाद 2018 से 19 के लिए 33 परसेंट से कम था। 48 नंबर क्वेश्चन है, भारत के निर्वाचन आयोग ने कब बिहार विधानसभा 2020 के लिए आम चुनाव के लिए प्रेस नोट जारी किया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 24 सितंबर 2020 को जारी किया था। आम चुनाव के लिए 25 दिसंबर 2020 को जारी किए और कब? 243 सीटों पर यह चुनाव तीन चरणों में हुआ था। पहला चरण 28 अक्टूबर, दूसरा चरण 3 नवंबर, तीसरा चरण चरण जो था वो 7 नवंबर। और प्रमुख पार्टियों की जो सीटें मिली थी, बीजेपी को चौहत्तर सीट मिला था, आरजेडी को पचहत्तर सीट मिला था और जेडीयू को तैंतालीस सीट मिला था। ये भी याद रखेंगे आप लोग। क्वेश्चन नंबर 49 है, बिहार सरकार ने 1 अप्रैल 2019 से सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली, जिसको सी एफ एम एस बोलते हैं, शुरू की गई। यह प्रणाली जो है किस पे आधारित था, इसके बारे में पूछा जा रहा है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो राज्य में समस्त वित्तीय कार्य कार्यकलापों को ऑनलाइन तथा कागज रहित बनाएगी। लेन देन की प्रक्रिया में पारदर्शिता लाने के लिए बिहार सरकार 1 अप्रैल 2019 से सांकेतिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली सी एफ एम एस की शुरुआत की और राज्य के सभी वित्तीय कार्य अब ऑनलाइन से किए जाएंगे। इसीलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए और डी। इसका कौन आंसर होगा? ए और डी इसका सही आंसर होगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा आंसर। ठीक है, question number fifty, question number fifty है, भारत सरकार ने 2 जनवरी 2020 को बिहार राज्य को कृषि कर्मण पुरस्कार प्रदान किया। यह पुरस्कार दिया गया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मक्का और गेहूं के उत्पादन और उत्पादकता के लिए। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही आंसर। तो मक्का और गेहूं के उत्पादन और उत्पादकता के लिए बिहार को अब पांच बार भारत सरकार द्वारा कृषि कर्मण पुरस्कार दिया गया है। पहली बार 2011 से 12 में धान के सर्वश्रेष्ठ उत्तम के लिए दिया गया था, 2012 में गेहूं के लिए दिया गया था, 2015 से 16 में मोटे अनाज के तहत मक्का को सर्वश्रेष्ठ उत्पादन के लिए दिया गया और 16 से 17 में मक्का के लिए ही दिया गया और 17 से 18 में गेहूं के लिए दिया गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इक्यावन में है, निम्न में से कौन सा विकेंद्रीकरण का वैशिष्ट्य नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, स्थानीय समुदायों में आत्मविश्वास को नहीं जगाना। तो ये विकेंद्रीकरण से तात्पर्य है कि स्वायत्तता तथा भागीदारी को अधिक लोगों तक पहुंचाना, स्थानीय समुदाय को मजबूत बनाने उद्देश्य से विकेंद्रीकरण का सिद्धांत लाया गया था। इसमें शक्तियों का विभाजन चरणबद्ध तरीके से शीर्ष से निचले स्तर तक होता है। क्वेश्चन नंबर बावन है, ब्रिटिश शासन काल में संविधान के विकास में कौन सा कानून ऐतिहासिक नहीं था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, protection of civil rights act 1955। ये जो था भारत ब्रिटिश सत्ता का प्रभाव सत्रह सौ सत्तावन से लेके सत्रह सौ सैंतालीस तक रहा। इसी के बीच रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस एवं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का भारतीय संविधान का विकास का महत्वपूर्ण योगदान रहा। इसको protection of civil right act 1955 में पारित किया गया, जिसका भारतीय संविधान के विकास में कोई योगदान नहीं था। ठीक है, इसका क्वेश्चन नंबर तिरपन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारतीय निर्वाचन आयोज, आयोजना आयोग की स्थापना से संबंधित है? तो अनुच्छेद जो है वो कौन सा निर्वाचन आयोग की स्थापना से संबंधित है? इसका सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 324। आर्टिकल 324 जो है वो भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना से संबंधित है। भाग कितना में है? भाग 15 में है। भाग 15 में है, अनुच्छेद तीन सौ चौवन में है। और भारत का चुनाव आयोग एक स्वतंत्र संवैधानिक आयोग है। क्या है? स्वतंत्र संवैधानिक आयोग, जो केंद्र तथा राज्यों के निष्पक्ष चुनावों को निष्पादित करता है। और इसकी स्थापना कब हुआ था? तो 25 जनवरी 1950 को। उसके अगला क्वेश्चन है, विधि का नियम या कानून का अधिराज्य का मतलब क्या है? तो इसके लिए सही इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए एक न्यायतंत्र। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका आंसर। तो इसका तात्पर्य है कि विधि का नियम या कानून का अधिराज्य से तात्पर्य है कि सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए एक न्यायतंत्र। क्वेश्चन नंबर पचपन है, पंचायती राज संस्था को 29 कार्यों की सूची में किस अनुच्छेद के तहत दी गई है? तो पंचायती राज को दिया गया है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 243 के जी में जो है वो पंचायती राज से संबंधित है। भाग 9 है। और 243 के ओ में क्या है? 243 के ओ में है पंचायती राज संस्थाओं का वर्णन, ठीक है। और 243 के जी में वर्णन किया गया है पंचायती राज संस्थाओं के 29 सूचियों का। क्वेश्चन नंबर छप्पन में है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन कानून की वैधानिक शुरुआत किस संविधान संशोधन बिल से हुई थी? तो चौसठवां संविधान संशोधन के बिल से तिहत्तरवां संविधान संशोधन कानून का वैधानिक शुरुआत हुआ था। कब? तिहत्तरवां संविधान संशोधन से।
अगला क्वेश्चन है, भूगोल से क्वेश्चन है, निम्न हिमालय पर्वत श्रेणियों में से किस पर्वत श्रेणी को अटल टनल पार करती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पूर्वी पीर पंजाल। पूर्वी पंजाल से जो, पूर्वी पीर पंजाल से जो है वो अटल टनल पार करती है। तो अटल टनल जो विश्व की सबसे बड़ी सुरंग है, क्या है? विश्व की सबसे बड़ी सुरंग है और यह मनाली लेह राजमार्ग पर रोहतांग दर्रे के बीच बनाई गई है। कहाँ? मनाली लेह राजमार्ग पर रोहतांग दर्रे पर इसको बनाया गया है। इसका आकार कैसा है? घोड़े के नाल के समान, और इसकी लंबाई जो है वो 9.02 किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन है, 2011 के जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य आदिवासियों की आबादी का प्रतिशत उसकी कुल आबादियों की तुलना में सबसे अधिक है? तो इसके लिए सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आदिवासी के लिए जनसंख्या सबसे ज़्यादा मिजोरम में है, जो 2011 का जनगणना के लिए किया गया है। ठीक है, मतलब बताया गया था कितना है, चौरानवे पॉइंट फोर फोर परसेंट बताया गया है और भारत में सबसे अधिक है। मिजोरम की प्रमुख जनजाति कौन सा है? चकमा, पबई, राल्टे, ये जो जनजाति है कहाँ की है? मिजोरम की प्रमुख जनजाति है। उसके बाद है, निम्न कॉफी उत्पादक क्षेत्रों में कौन सा क्षेत्र कर्नाटक में नहीं है? तो कर्नाटक के लिए चिकमंगलूर है, ये भी सही है। बाबा बुदनागिरी ये भी सही है। उसके बाद कुर्गी ये भी सही है। पुलनेज ये गलत है, ये कर्नाटक में नहीं है। पुलनेज जो है कर्नाटक में नहीं लेकिन तमिलनाडु में है। कहाँ? तमिलनाडु में है और यह कॉफ़ी उत्पादक क्षेत्र है, लेकिन भारत में सर्वाधिक कॉफ़ी उत्पादक कहाँ है? कर्नाटक में ही। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर साठ, भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से भारत के निम्न जिलों में कौन सा जिला सबसे बड़ा है? तो भौगोलिक क्षेत्र, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जिला जो है वो लेह है। कौन सा है? लेह। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन इकसठ नंबर, भारत के किस राज्य में वन्यजीव अभ्यारण्य सबसे अधिक संख्या में है? तो वन्यजीव अभ्यारण्य सबसे अधिक संख्या महाराष्ट्र में है। कहाँ है? महाराष्ट्र में। टोटल कितना है? पचास वन्यजीव अभ्यारण्य है। और यह कहाँ है? तो महाराष्ट्र को क्या किस नाम से जाना जाता है? महाराष्ट्र को gateway of heart of India भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बासठ में है, खनिज और जिले के निम्न जोड़ों में कौन सा जोड़ा सही है? तो सही जो है वो लाइम स्टोन कैमूर, ये सही आंसर है। लाइम स्टोन कैमूर जो है ये सही है। मैग्नीज जो है मुंगेर और गया के लिए, मैग्नीज मुंगेर और गया में, कोयला औरंगाबाद में, चूना पत्थर रोहतास और कैमूर के पठार में, गंधक रोहतास और अंजोर में, सिलीमेनाइट गया जिला में, सीसा भागलपुर में, बॉक्साइट मुंगेर के खड़गपुर की पहाड़ियाँ खपड़ा मेरा देत्ता में होता है, जो रोहतांग जिले में पड़ता है। और बेरिलियम के लिए गया और नवादा क्षेत्र महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो इसके आंसर सही आंसर जो हो जाएगा वो लाइमस्टोन कैमूर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बासठ में है, सॉरी तिरसठ, भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से जापान की सबसे बड़ी द्वीप है होसु द्वीप। कौन सा? होसु द्वीप जो है जापान की सबसे बड़ी द्वीप है भौगोलिक दृष्टि से, ठीक है। और यह दुनिया का सब सातवां सबसे बड़ा द्वीप है, दुनिया का सबसे बड़ा में सातवां सबसे बड़ा द्वीप है। और इंडोनेशिया के जावा द्वीप के बाद विश्व का दूसरा सर्वाधिक जनसंख्या वाला द्वीप है। जापान की राजधानी कहाँ है? टोक्यो। होंसू के मध्य पूर्व में स्थित है। होंसू का क्षेत्रफल कितना है आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौंसठ में है, ग्रीनलैंड निम्न देशों में से किस देश का भाग है? तो ग्रीनलैंड जो है वो डेनमार्क का भाग है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही आंसर। क्वेश्चन नंबर पैंसठ में है, निम्न देशों में किस देश को 2019 में सालाना सबसे अधिक सोने का उत्पादन टन में हुआ था? तो इसका सही आंसर चीन जो है वो सालाना सबसे अधिक सोने का उत्पादन टन में किया है चीन। तो 2019 में सोने का सर्वाधिक उत्पादन चीन किया था। वहीं भारत में सर्वाधिक सोने की खपत करने वाला देश पहला चीन है, दूसरा ऑस्ट्रेलिया है, तीसरा रूस है और चौथा अमेरिका है। तो पहले स्थान पर चीन है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस महाद्वीप में सबसे अधिक देश है? तो सबसे महा, सबसे अधिक देश वाला महाद्वीप अफ्रीका है, ऑप्शन नंबर सी। एशिया में 48 महादेश, 48 देश हैं, यूरोप में 44 हैं, उसके बाद उत्तरी में 23 हैं, जबकि अफ्रीका में चौवन देश हैं। उसके बाद अर्थशास्त्र क्वेश्चन है, निम्न राज्यों में से कौन सा राज्य भारत में सर्वाधिक सौर ऊर्जा का उत्पादक है? तो भारत में तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, राजस्थान, इसमें सबसे ज़्यादा सौर ऊर्जा, सॉरी, सर्वाधिक सौर ऊर्जा वाला जो है उसका सही आंसर है कर्नाटक। कर्नाटक जो है वो इकहत्तर सौ मेगावाट वाला सौर ऊर्जा प्रदान करता है। तेलंगाना पाँच हज़ार, राजस्थान चौवालीस सौ और आंध्र प्रदेश चौंतीस सौ सत्तर। यह 2019 का आंकड़ा बताता है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा योगदान किसका है? कर्नाटक का सौर ऊर्जा के क्षेत्र में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अड़सठ, उद्योग और स्थान के निम्न जोड़ों में कौन सा जोड़ा सही नहीं है? Oil refinery, Barauni, cement Banjari, fertiliser Bhairahi, रेल डिब्बा और अभियांत्रिकी भागलपुर, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। इसका सही आंसर जो हो जाएगा रेल डिब्बा और अभियांत्रिक भागलपुर, ये गलत है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बैंगन व्हील इंजीनियरिंग सेंटर मुजफ्फरपुर। बाकी सब सही है। बैंगन व्हील इंजीनियरिंग सेंटर कहाँ है? मुजफ्फरपुर में। उसके बाद क्वेश्चन नंबर उनहत्तर में है, भारत में खाद्य प्रबंधन का निम्न में से कौन सा एक उद्देश्य नहीं है? तो भारत में खाद्य प्रबंधन का जो मुख्य उद्देश्य नहीं है वो है खाद्यान्नों का निर्यात। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्तर है, भारत में राजस्व घाटे से तात्पर्य है कि भारत सरकार को अपने व्यय, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भारत सरकार को उन व्ययों को वित्त पोषण के लिए उधार लेने की आवश्यकता है जो पूंजीगत परिसंपत्तियों का निर्माण नहीं करते हैं। तो राजस्व घाटे से क्या तात्पर्य है? जो मतलब पूंजीगत परिसंपत्तियों का निर्माण नहीं करते हैं उससे संबंधित है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। और राजस्व घाटा जो है वो कुल राजस्व प्राप्ति माइनस कुल राजस्व व्यय को घटा के निकाला जाता है, ये भी याद रखेंगे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर इकहत्तर में है, वर्ष 2019 से 20 में निम्न में से कौन सा देश भारत का सर्वाधिक व्यापारिक भागीदारी वाला देश है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका जो है वो सबसे ज़्यादा व्यापारिक भागीदारी वाला देश है। कौन सा? संयुक्त राज्य अमेरिका। 2019 से 20 में भारत में सर्वाधिक व्यापारिक भागीदारी करने वाला देश है और वाणिज्य मंत्रालय के आंकड़े के अनुसार 2019 में अमेरिका और भारत के बीच 88.75 अरब अमेरिकी डॉलर का द्विपक्षीय व्यापार हुआ है। क्वेश्चन नंबर बहत्तर में है, भारत माला परियोजना से भारत का निम्न में से कौन सा इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र से संबंधित है? तो सड़क इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो भारत माला परियोजना के भारत से संबंध इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित है। भारतमाला परियोजना एक राष्ट्रीय राजमार्ग का विकास परियोजना है और इसमें सड़क और राष्ट्रीय गलियारों से ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर बनाने एवं निर्माण करने की परियोजना को शामिल किया गया है। यह परियोजना 2015 में शुरू हुआ था। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, भारत में औद्योगिक क्षेत्र की उपलब्धि को मापने के लिए निम्न में से कौन सी संस्था औद्योगिक उत्पादन की सूचकांकों को जारी करती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय, जिसको बोलते हैं C S O C S O ये जो है वो क्या जारी करता है? तो इस, इसमें दिया हुआ कि भारतीय औद्योगिक उत्पादन सूचकांक आई I P राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एन एस ओ के द्वारा जारी किया जाता है और पूर्व में यह आंकड़ा सी एस ओ द्वारा भी जारी किया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वैसे तो ये सारा इंपॉर्टेंट ही से डाले हैं इसमें और ये सारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है।
इसलिए इसमें हम काटने के लिए कहीं से नहीं बोल सकते हैं, बट हाँ कुछ पॉइंट है जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उस पर हम ज़्यादा जोर दे देते हैं, ठीक है। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है, दो समानांतर प्रतिरोधों वाली सर्किट का कुल प्रतिरोध 1.403 किलो ओम है। यदि एक प्रतिरोध का मान 2.0 किलो ओम है तो दूसरे प्रतिरोध का मान बताएं। तो इसके लिए आपको इसका, वैसे तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लेकिन इसका एक फार्मूला आता है, याद रख लेंगे, one plus one by R one plus one by R two plus one by R three plus dot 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 one by R into N. इस फार्मूला पे इसको आप लोग सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, इतना एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, गर्म करने पर अर्धचालक का प्रतिरोध बढ़ता है, घटता है, वही रहता है, पहले बढ़ता है फिर घटता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा घटता है। किसी भी अर्धचालक ऐसी सामग्री है जिसका प्रतिरोध एक कंडक्टर यानी चालक और इंसुलेटर के प्रतिरोध के बीच होता है, और तापमान बढ़ने पर कंडक्टर में जो अणु होता है उसका कंपन के कारण प्रतिरोध बढ़ जाता है, जबकि अर्धचालक में जो है वो इलेक्ट्रॉन की उपलब्धता के कारण, क्योंकि उसमें इलेक्ट्रॉन होता है उसकी उपस्थिति के कारण जो है उसका आ, मतलब प्रतिरोध जो है वो घट जाता है। जैसे कि सिलिकॉन है, जर्मेनियम है, कैडेमियम है, सल्फाइड है, गैलियम है, अर्सके आर्सेनाइड है, ये सब जो है इसका अर्धचालक का प्रतिरोध घट जाता है गर्म करने पर। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर देखते हैं, फराडे फैराडे स्थिरांक, फैराडे स्थिरांक, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सार्वभौमिक स्थिरांक है। फराडे स्थिरांक जो है वो सार्वभौमिक स्थिरांक है। फराडे एक मोल एवं अवगाड्रो के इलेक्ट्रॉनों की संख्या के द्वारा किए गए विद्युत आवेश की मात्रा का प्रतिनिधित्व करता है और यह एवोगाड्रो स्थिरांक या इलेक्ट्रॉन की संख्या को प्रति इलेक्ट्रॉन की संख्या के आधार पर प्रति युग्मक द्वारा विभाजित करके प्राप्त किया जाता है। इसीलिए यह बदलने वाले कारकों पर निर्भर नहीं करता है और यह फराडे हमेशा स्थिरांक यानी कि यूनिवर्सल कांस्टेंट होता है, इसे याद रखेंगे। फराडे क्या होता है? यूनिवर्सल कांस्टेंट होता है। उसके बाद है प्रकाश वर्ष, इसकी इकाई क्या है? तो प्रकाश वर्ष की इकाई है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई है, तो दूरी की इकाई मतलब एक प्रकाश वर्ष में क्या होता है? एक प्रकाश वर्ष में होता है nine point four six into ten to the power fifteen metre होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर में है, जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो निम्न में से कौन सी सा नहीं बदलती है? तो आवृत्ति जो है वो नहीं बदलता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही आंसर हो जाएगा E C, option number C. आवृत्ति जो है प्रकाश का एक माध्यम से जब दूसरे माध्यम में जाती है तो तरंगदैर्ध्य यानी कि वेवलेंथ जो है वो प्रकाश की गति में परिवर्तित होता है और उसकी फ्रीक्वेंसी में कोई बदलाव नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर उनासी है, विद्युत विद्युत चुंबकीय तरंगों का वेग होता है। विद्युत चुंबकीय तरंगों का वेग जो होता है वो होता है three into ten to the power eight metre. Option number A हो जाएगा इसका सही आंसर। और यह एक ऐसा तरंग है जिसको संचारित होने के लिए कोई माध्यम की जरूरत नहीं होती है और यह एक विद्युत विद्युत चुंबकीय तरंग है और निर्वात में भी संचारित होते हैं। और इसका प्रकाश का वेग बता ही दिए हैं कितना होता है, three into ten to the power eight metre प्रति सेकेंड होता है और गति करती है। यह फोटोन से मिलकर बनी होती है। किससे? यह फोटोन से मिलकर बनी होती है। क्वेश्चन नंबर अस्सी में है, पहला आदमी जिसने चाँद पर अपना पैर रखा था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा नील आर्मस्ट्रॉन्ग। ये जो था चाँद पर पैर रखने वाला पहला आदमी था नील आर्मस्ट्रॉन्ग जो था, option number B. Apollo eleven के इलेवन के माध्यम से अपोलो 11 के माध्यम से Neil Armstrong, Edwin Buzz Aldrin और माइकल कॉलिंस चंद्रमा पर जाने वाले व्यक्ति थे। 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को नील आर्मस्ट्रॉन्ग चाँद पर कदम रखने वाले पहले मानव थे और यह अमेरिका द्वारा भेजी गई थी। किसके द्वारा? अमेरिका द्वारा। अगला क्वेश्चन है, सबसे ज्यादा सयानता होती है किसमें? शहद में होती है। सबसे ज्यादा सयानता जो शहद में होती है, क्यों? तो यह तरल का गुण, मतलब तरल का गुण जिसमें होगा उसकी सयानता सबसे ज्यादा होगी। ठीक है, तो मतलब शहद जो उसकी शहद कितना वो होता है आप लोग देख ही सकते हैं, लिक्विड फॉर्म में तो होता है लेकिन वो कुछ ज़्यादा ही आ, मतलब एक तरह से हम बता सकते हैं इसमें जो सयानता का गुण सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, और यह द्रव एवं गैस गुण का ठोस होता है, मतलब सॉरी द्रव एवं गैसों का गुण होता है और ठोस में सयानता नहीं होती है। सयानता सबसे ज़्यादा शहद में होता है, फिर खून में होता है, फिर जल में होता है, फिर वायु में होता है, यानी कि वायु में सबसे कम होती है सयानता। विस्कोसिटी इसी को इंग्लिश में बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर बिरासी है, निम्न में से कौन सा उष्मा का सबसे अधिक कुचालक है? तो उष्मा का सबसे बड़ा कुचालक जो है वो पारा है। कौन सा है? पारा। तो उष्मा का सबसे अधिक कुचालक पारा है और जबकि विद्युत का सुचालक जो अच्छा सुचालक है ये, विद्युत का सबसे अच्छा सुचाल, सुचालक है ये पारा।
क्वेश्चन नंबर तिरासी है, प्लूटोनियम न्यूक्लियोटाइड के नाभिकीय नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या होती है। प्लूटोनियम न्यूक्लियोटाइड जिसका होता है 94 P U two four two के नाभिक में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी है? तो आप लोगों को पता है कि परमाणु संख्या इसको बोलते हैं। ये जो है, एक मिनट, ये क्या है? परमाणु संख्या है, एटॉमिक नंबर, और इसको बोलते हैं परमाणु द्रव्यमान, इसको बोलते हैं परमाणु द्रव्यमान। तो परमाणु द्रव, परमाणु संख्या बराबर क्या होता है? इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर प्रोटॉन की संख्या, और द्रव्यमान संख्या बराबर होता है प्रोटॉन की संख्या प्लस इलेक्ट्रॉन की संख्या। तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ सिंपली क्या करेंगे कि जितना हमारे पास ये, ये प्रोटॉन की संख्या जो है, प्रोटॉन की संख्या और द्रव्यमान संख्या दोनों को माइनस कर देंगे और जो आ जाएगा वो इसका सही आंसर हो जाएगा। तो माइनस करने पे आपको आ जाएगा 148, तो इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 84, पुलिस द्वारा नशे में गाड़ी चलाने वाले की सांस की जांच के लिए फिल्टर पेपर क्या होता है? तो जब कोई शराब पी के गाड़ी चला रहा हो तो पुलिस उसकी जांच जो करता है वो कैसे करता है, वो कौन सी कागज होती है, इसके बारे में पूछ रहा है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, potassium dichromate sulphuric अम्ल होता है। और फिल्टर पेपर पर पोटेशियम डाइक्रोमेट डाल देते हैं और सल्फ्यूरिक अम्ल होता है, जिसे ब्रेथ एनालाइजर क्या बोलते हैं उसको, कौन सा टेस्ट बोलते हैं, ब्रेथ एनालाइजर टेस्ट बोलते हैं, और इसके सांस के द्वारा पता किया जाता है। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Question number पचासी है, चूने का पानी किसके द्वारा दूधिया हो जाता है? तो चूने का पानी जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड के द्वारा दूधिया हो जाता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही आंसर। तो चूने का पानी में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की प्रतिक्रिया और कार्बन डाइऑक्साइड से होने पर कैल्शियम कार्बोनेट नमक एवं अघुलनशील ठोस बनता है और जिसके कारण पानी जो है वो दूधिया हो जाता है। अगला क्वेश्चन है 86, पेट्रोल तथा डीजल के अधूरे जलने से उत्पन्न होती है। तो पेट्रोल और डीजल के अधूरे जलने से जो उत्पन्न होती है वो होती है carbon monoxide. Option number D हो जाएगा सही आंसर। कार्बन मोनोऑक्साइड का फॉर्मूला क्या है? सी ओ।
क्वेश्चन नंबर सतासी है, एक घोल का पीएच थ्री से सिक्स बदलता है जिसमें हाइड्रोजन प्लस आयन की सांद्रता क्या होती है? एक हज़ार गुना कम हो जाएगी। क्या हो जाएगी? एक हज़ार गुना कम हो जाएगी। तो किसी विलयन में उपस्थित हाइड्रोजन आयन की सांद्रता को ऋणात्मक दस आधारीय लघु गुणीय मान पीएच कहते हैं। ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा? एक हज़ार गुना कम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अठासी, रेत और नेफ्थलीन के मिश्रण को किसके द्वारा अलग किया जा सकता है? तो रेत और रेत और नेफ्थलीन के मिश्रण को ऊर्ध्वपातन यानी कि सब्लिमेशन के द्वारा अलग किया जा सकता है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ऊर्ध्वपातन की प्रक्रिया जो है उन मिश्रणों जिनके ऊर्ध्वपातित हो सकने वाले अवयव हो वो ऊर्ध्वपातित न होने योग्य अशुद्धियों से पृथक किया जाता है। इस विधि में मिश्रण को गर्म कर ऊर्ध्वपातनीय पदार्थ को वाष्प के रूप में एकत्रित कर ठंडा करने पर शुद्ध पदार्थ प्राप्त करते हैं। इस विधि द्वारा नेफ्थलीन, एंथ्राइसिन, कपूर, बेंजोइक अम्ल, अमोनियम क्लोराइड, मर्क्यूरिक क्लोराइड, शुष्क बर्फ, आयोडीन इसका पृथक्करण किया जा सकता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नवासी में है, बेंजीन में सिग्मा और पाई बंध की संख्या होती है। तो बेंजीन का स्ट्रक्चर कैसे होता है आपको बता देते हैं एक बार। देखिए ये है हमारा बेंजीन का स्ट्रक्चर, इसका फॉर्मूला होता है सी सिक्स एच सिक्स। ठीक है, तो इसमें सिग्मा बॉन्ड कितना हो जाएगा? बारह सिग्मा बॉन्ड हो जाएगा और तीन पाई बॉन्ड हो जाएगा, क्योंकि जहां पे डबल बाउंड है वहां पे क्या हो जाएगा? सिग्मा, और तीन जिधर बच जाएगा वहां पे हो जाएगा पाई बॉन्ड। तो टोटल इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बारह सिग्मा और तीन पाई बंध। क्वेश्चन नंबर नब्बे में है, यूरिया में उपस्थित होने वाले तत्व हैं। यूरिया में उपस्थित होने वाले तत्व हैं कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे में है, अदरक तना है जड़ नहीं, क्योंकि इसमें नोड और एंटी नोड होते हैं। क्या होता है? एंटर नोड होता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से सबसे मीठी चीनी है, सबसे मीठी चीनी कौन सी है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, फ्रुक्टोज सबसे ज़्यादा मीठा होता है। ठीक है, यह एक मोनोसेक्राइड है। क्या है? मोनोसेक्राइड। इसको सरल चीनी भी कहते हैं, इसको सरल चीनी के नाम से भी जाना जाता है फ्रुक्टोज को।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक सच्चा फल नहीं है? तो निम्न में से कौन सा सच्चा फल नहीं है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सेब। झूठा फल जिसको फॉल्स फ्रूट बोलते हैं, अंडाशय से नहीं बल्कि फूल या उत्तक के अन्य भाग से प्राप्त होता है, जैसे स्ट्रॉबेरी, अनानास, अंजीर, सेब, नाशपाती इसके उदाहरण हैं, जबकि आम, अंगूर आदि सच्चा फल है। ठीक है, तो इसमें सेब जो है वो सही नहीं है। अगला क्वेश्चन है, फलियां अत्यधिक पौष्टिक होती है क्योंकि उनमें प्रचुर मात्रा में होता है क्या? फली में क्या पाया जाता है? तो फलियां में सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है, जिसको बीन्स और फलियां में protein, fibre, vitamin B, iron, calcium, potassium, zinc पोषक तत्व होते हैं। किसमें? बीन्स और फलियां में। क्वेश्चन नंबर पंचानवे में है, लौंग एक मसाला पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? तो लौंग एक जो है वो फूल की कली से प्राप्त किया जाता है। इसकी सही आंसर, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। लौंग, लौंग का लैटिन नाम पीपर भी है और लौंग एक प्रकार का मसाला है और इसे औषधि के रूप में भी हम लोग उपयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है, मांसपेशियों में दर्द के उपचार के लिए किए जाने वाला विकिरण है इन, इंफ्रारेड। क्या है? इंफ्रारेड। जब हमारे मांसपेशियों में दर्द होता है तो उसके उपचार के लिए प्रभावी माना जाता है ये इंफ्रारेड। इसका प्रयोग सभी रडारों में, सुदूर तापमान संवेदन में, स्पेक्ट्रोस्कोपी में, मौसम पूर्वानुमान में, लघु दूरी का बेतार संचार में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, दूध किस घट, दूध किसका घटिया स्रोत है? तो दूध विटामिन सी का घटिया स्रोत है, यानी कि दूध जो है, दूध में विटामिन सी नहीं होता है। कैल्शियम होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है, प्रोटीन होता है, लेकिन विटामिन सी नहीं होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, ग्लूकोज को एथिल अल्कोहल में किस एंजाइम द्वारा बदल दिया जाता है? तो ग्लूकोज को एथिल जाइमेज के रूप में बदल दिया जाता है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही आंसर। ग्लूकोज को एथिल अल्कोहल के रूप में जाइमेज जो है वो बदल देता है। जाइमेज का फॉर्मूला हो जाएगा, देखिए कैसे बदलता है, जैसे C six H twelve O six हो गया, ठीक है, ये क्या होता है, एक्वस फॉर्म में आता है और इसको बदलता है two C two H five O H plus two सी ओ टू तो जाइमेज में बदल देता है। इसको याद रखना उतना ज़रूरी नहीं है, वैसे हम यहाँ पे समझा भी नहीं पाएंगे बिकॉज मेरे पास स्पेस नहीं होता है, कोशिश भी करते हैं तो नहीं हो पाता है। तो अगला क्वेश्चन है 99 नंबर, विटामिन जो रक्त के थक्के बनाने में प्रभावी होता है। तो रक्त को थक्का बनाने में जो प्रभावी होता है वो ऑप्शन नंबर डी है, विटामिन के। रक्त का थक्का बनाने की प्रक्रिया जो होता है वो विटामिन के से शुरू होता है। इसके लिए प्रोसेस क्या है? थ्रोम्बोप्लास्टिन प्रोपोबिन प्लस कैल्शियम से थ्रोम्बोबिन बनता है और थ्रोम्बोबिन प्लस फाइब्रोबिजियन मिलके फिब्रिन बनता है, ठीक है। उसके बाद फिब्रिन प्लस रक्त यानी कि ब्लड क्रपल्स, क्रपस जिसको कर्पसल्स बोलते हैं, उसका क्लॉटिंग होता है और रक्त थक्का बनता है, तो उसमें विटामिन के होता है। अगला क्वेश्चन है, महिला सेक्स हार्मोन है। तो महिला सेक्स हार्मोन, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए एस्ट्रोजन। कौन सा? सॉरी गलती कर दी, ऑप्शन नंबर ए एस्ट्रोजन। अगला क्वेश्चन है, पार्किंस बीमारी के उपचार के लिए किसको नोबेल पुरस्कार दिया गया? तो पार्किंस बीमारी के लिए जिसको नोबेल पुरस्कार दिया गया है वो है Arvid Carlsson. Option number A हो जाएगा इसका सही आंसर, अवार्डी कार्लसन। प्लीज़ अगर प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा बहुत मिस्टेक है तो आप लोग उसको इग्नोर करें और पढ़ने की कोशिश करें, बिकॉज कंटिन्यू इतना देर बोलना आसान नहीं होता है, तो थोड़ा बहुत मिस्टेक हो जाता है, तो इसके लिए हम क्षमा चाहते हैं आप लोगों से। कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट वीडियो से ना हो ऐसा। तो अगला क्वेश्चन है, थायराइड ग्रंथि की खराबी किसकी कमी के कारण होती है? तो थायराइड ग्रंथि की जो बीमारी होती है वो आयोडीन की कमी के कारण होता है। हमारे शरीर में आयोडीन की कमी जो होता है उससे क्या होता है, थायराइड ग्रंथि बढ़ जाती है, जिसको घेंघा रोग बोलते हैं, मंद बुद्धि बोलते हैं, बौनापन बोलते हैं, ये सब बीमारी इसी से होती है, ठीक है। उसके बाद है, करवाहट के लिए मानव जीव का संवेदनशील क्षेत्र है। पीछे का भाग जो है वो करवाहट के लिए है, ठीक है। और कलियां जो होता है, मानव जीव में जो कलियां होता है वो किसके लिए होता है, वो स्वाद जैसे मीठा, कड़वा, खट्टा, ये सब चीज़ का अनुभव करवाता है। लेकिन पीछे का भाग जो होता है वो सबसे ज़्यादा, आप लोग जब खाना खाते होंगे मिर्ची खाने के बाद पता चलता है कि सबसे ज़्यादा गला में यहाँ पे तीखा लग रहा है, तो सबसे पीछे का भाग जो है वो करवाहट के लिए है। अगला क्वेश्चन है, फिट इंडिया अभियान की पहली वर्षगांठ के अवसर पर फिटनेस की डोज आधा घंटा रोज मात्र किसके द्वारा दिया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। समसामयिकी से क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा आप लोग। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही आंसर। फिट इंडिया अभियान की पहली वर्षगांठ के अवसर पर नरेंद्र मोदी ने कहा था। अगला क्वेश्चन है, राजमाता के विजय, राजमाता विजय राजे सिंधिया के चौ चौबे जन्म दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जारी किए? तो नरेंद्र मोदी ने सौ रुपये का सिक्के जारी किए थे इनके जन्मदिवस के अवसर पर। तो ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की लघु वृत्त चित्र सी लुपो ने दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2020 जीता? तो इसका है Arunachal Pradesh. Option number D हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, किस निजी क्षेत्र के बैंक ने किसानों के लिए ई किसान धन ऐप चालू किया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा H D F C, option number B. ये जो है किसानों के लिए आ, मतलब धन ऐप लॉन्च किए हैं और इसके माध्यम से किसान अपने मोबाइल पर कृषि और बैंकिंग से जुड़ी सेवाओं का लाभ उठा सकेंगे। क्वेश्चन नंबर आठ में है, 108 नंबर क्वेश्चन है, भारत के किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर सबसे पहले कोविड नाइन्टीन प्रशिक्षण की सुविधा प्रारंभ की गई? तो भारत में सबसे पहले जो पहला स्टेशन हवाई अड्डा था वो दिल्ली था, जहां कोविड नाइन्टीन का चेक इन शुरू हो गया था। उसके बाद है question number 109, Rafale fighter aircraft को किस वायुसेना स्टेशन पर औपचारिक रूप से भारतीय वायुसेना में सम्मिलित किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अंबाला। कहाँ? अंबाला। राफेल फाइटर एयरक्राफ्ट के जो वायुसेना है वो औपचारिक रूप से सम्मिलित किया था अंबाला में। तो सितंबर 2020 के अंबाला एयरबेस पर 17 गोल्डन एरोज को में औपचारिक रूप से पांच रूबेल लड़ाकू विमान को शामिल किया गया और भारत ने इसे फ्रांस से खरीदा। यह चार पांच पीढ़ी का लड़ाकू विमान है जिसे फ्रांस की कंपनी डसाल्ट एविएशन द्वारा बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड द्वारा किसे सर्व भारतीय महिला चयन समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Neetu David को। बीसीसीआई द्वारा नीतू डेविड को अपने लंबे अनुभव के कारण भारतीय महिला चयन समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है और वो लेफ्ट आर्म स्पिनर गेंदबाज रही है। अगला क्वेश्चन 111 नंबर है, महिला एकल यूएसए ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2020 किसने जीता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Naomi Osaka. ये USA USA open grand slam 2020 के लिए नाओमी ओसाका ने टेनिस टूर्नामेंट 2020 को जीता है और यह कहाँ की है? ये जापान की खिलाड़ी है।
अगला क्वेश्चन है 112 नंबर, 4 अक्टूबर 2020 को आयोजित लंदन मैराथन में प्रथम स्थान पर प्रथम स्थान पर रहने वाला एथलीट है। तो 4 अक्टूबर 2020 को आयोजित किया गया लंदन में मैराथन में प्रथम स्थान पर रहने वाला एथलीट जो है वो है आ, इसका सही आंसर हो जाएगा Shura Kitata. Option number B, Shura Kitata जो है लंदन में आयोजित होने वाला मैराथन में पुरुष वर्ग में इथोपिया के सूरा किटाटा ने खिताब जीता है। और महिला वर्ग में कौन? कीनिया। कीनिया महिला वर्ग में धावक के ब्रिगेड कुसेगी ने लंदन के मैराथन में जीती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 113, 15 अगस्त 2020 को एम एस धोनी के साथ किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की? तो option number A M S Dhoni के साथ सुरेश रैना ने भी संन्यास लेने की घोषणा की थी। अगला क्वेश्चन है 114, हाल ही में किसे नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो परेश रावल को नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। प्रसिद्ध अभिनेता पूर्व भाजपा सांसद परेश रावल को। एनएसडी का स्थापना कब हुआ था? तो एनएसडी का स्थापना हुआ था 1959 में, ये भी याद रखेंगे आप लोग। अगला क्वेश्चन है, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन का प्रमुख कौन है? तो डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। वर्तमान में रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ के प्रमुख जो हैं वो सतीश रेड्डी हैं। और डीआरडीओ का स्थापना कब हुआ था? उन्नीस में, और इसका मुख्यालय कहाँ है? तो नई दिल्ली। अगला क्वेश्चन 116 नंबर है, किस विषय के लिए डॉक्टर बुशरा अतीक और डॉक्टर रितेश अग्रवाल को शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया? तो वैज्ञानिक एवं अनुसंधान परिषद सीएसआईआर द्वारा शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार सात श्रेणियों में जो सितंबर 2020 में दिया गया है। तो चिकित्सा विज्ञान चिकित्सा विज्ञान में बुशरा अतीक और डॉक्टर रितेश अग्रवाल को दिया गया है, जो इसका सही आंसर है। और जैव विज्ञान में डॉक्टर शुभादीप चटर्जी और बत्सला सुरमलाई को दिया गया है। और रसायन विज्ञान में डॉक्टर ज्योतिमयी दास को और डॉक्टर शुभी जैकब जॉर्ज को दिया गया है। यह पुरस्कार जो दिया जाता है वो प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है और इसकी शुरुआत उन्नीस सौ अंठावन से किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, नोबेल शांति पुरस्कार 2020 के लिए किसे चुना गया? तो नोबेल शांति पुरस्कार 2020 के लिए विश्व खाद्य क्रम को चुना गया है। किसको? विश्व खाद्य क्रम। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
अगला क्वेश्चन 118 नंबर में है, किस भारतीय फिल्म अभिनेता को टाइम मैगजीन ने 2020 के सबसे प्रभावी प्रभावशाली 100 लोगों की सूची में शामिल किया है? तो आयुष्मान खुराना को 100 लोगों मतलब भारतीय फिल्म अभिनेता के टाइम मैगनीज मैगजीन में 100 लोगों की सूची में शामिल किया है। किसको? आयुष्मान खुराना को। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही आंसर। 119 में है, हाल ही में कितने भारतीय समुद्र तटों को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन सर्टिफिकेशन के लिए अनुशासित किया गया है? तो हाल ही में आठ लोगों को, आठ भारतीय समुद्र तटों को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन के लिए अनुशासित किया गया है। यह अक्टूबर 2020 में आठ समुद्री तटों को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट सर्टिफिकेटेड के लिए आयोजित किया गया है। यह जो काफ़ी साफ सुथरा और स्वच्छ होता है। क्या होता है? वो काफ़ी साफ सुथरा और स्वच्छ होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, सितंबर 2020 को वीडियो सम्मेलन द्वारा किस राज्य में घर तक फाइबर योजना प्रारंभ की गई? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बिहार के बिहार में नरेंद्र मोदी ने बिहार के घर तक फाइबर योजना की शुरुआत की और यह योजना इलेक्ट्रॉनिक बॉक्स की सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा क्रियान्वित किया जा रहा है। इसके तहत पैंतालीस हजार नौ सौ पैंतालीस गांवों को ऑप्टिकल फाइबर इंटरनेट सेवा से जोड़ा जाएगा। अगला क्वेश्चन है option number sorry question number 121, quadrilateral security dialogue नामक एक अनौपचारिक युद्ध नीति समूह का निम्न में से कौन सा सदस्य नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जिसको क्वाड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Quad, Q U A D. इसका सदस्य अभी फिलहाल में अमेरिका है, भारत है, जापान है और ऑस्ट्रेलिया है। अगला क्वेश्चन 122 नंबर है, सितंबर 2020 में वीडियो सम्मेलन के माध्यम से <clears throat> ब्रिक्स के सांस्कृतिक मंत्रियों की पांचवी बैठक में किसने भारतीय दृष्टिकोण का प्रतिनिधित्व किया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा Prahlad Singh Patel, option number A. वर्ष 2020 में ब्रिक्स देशों की पांचवी सांस्कृतिक मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता तत्कालीन केंद्रीय सांस्कृतिक मंत्री प्रहलाद सिंह ने की। ब्रिक्स के पांच देश कौन-कौन से हैं? ब्राजील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका का संगठन है और इसकी स्थापना 2009 में हुई थी और वर्तमान में केंद्रीय सांस्कृतिक मंत्री जी किशन रेड्डी इसके अध्यक्ष हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 123, जून 2020 में 36वां आसियान शिखर सम्मेलन वर्चुअली कहाँ आयोजित किया गया? तो 2020 में 36वां आसियान शिखर सम्मेलन का आयोजन सिंगापुर में, सॉरी सिंगापुर कहते हैं, वियतनाम में किया जाएगा। कहाँ? वियतनाम में। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही आंसर।
ये तो सैंतीसवां होगा, सॉरी छत्तीसवां हो जाएगा वियतनाम में, और सैंतीसवां भी वियतनाम में होगा, और उनचालीसवां जो होगा वो ब्रुनेई में होगा। कहाँ? ब्रुनेई में होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ चौबीस, निम्न में से कौन सा ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स 2020 में प्रथम स्थान पर रहा? तो ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स में 2020 में प्रथम स्थान पर रहने वाला देश है सिंगापुर। ऑप्शन नंबर सी है इसका सही आंसर। और प्रथम स्थान पर सिंगापुर है। और भारत का स्थान क्या है इसमें? तो भारत का स्थान एक सौ सोलहवां है। कुल एक सौ चौहत्तर देश हैं इसमें। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका में ऑपरेशन एम ए जी ए, जिसको मागा बोलते हैं, संबंधित है। किससे संबंधित है? तो इसका संबंधित डोनाल्ड ट्रंप के पुनर् पुनर्निर्वाचन अभियान से है। ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका सही आंसर बी, डोनाल्ड ट्रंप के पुनर्निर्वाचन अभियान से। अगला क्वेश्चन है, किस अरब देश ने पहला नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र का प्रारंभ किया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा संयुक्त राज्य अमीरात। संयुक्त राज्य अमीरात जो है परमाणु ऊर्जा संयंत्र का प्रारंभ करने वाला अरब देश है और यूएई की राजधानी अबू धाबी में बराक परमाणु संयंत्र की पहली इकाई है जो 31 जुलाई 2020 से प्रारंभ हो गई है। इसकी क्षमता जो है 5.6 गीगावाट है। 27 नंबर क्वेश्चन है, अक्टूबर 2020 से जून 2021 तक के लिए किस देश को अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के संचालक मंडल गवर्निंग बॉडी का अध्यक्ष बनाया गया? तो भारत को। किसको? भारत को बनाया गया है गवर्निंग बॉडी का अध्यक्ष 2020 से लेके जून 2021 तक के लिए। यह कितने साल बाद, यानी 35 साल बाद ऐसा हुआ है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 है, सितंबर 2020 में प्रारंभ किए गए ऑपरेशन मेरी सहेली का उद्देश्य है। तो ऑपरेशन मेरी सहेली का उद्देश्य है रेलों में महिला यात्रियों के लिए, ऑप्शन रेलों में महिला यात्रियों को सुरक्षा को बढ़ावा देना। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। और वर्तमान में रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष को सीईओ कौन है? तो सनीत शर्मा। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस में है, दिसंबर 2018 तक के अनुसार विश्व के निम्न देशों में किस देश में सबसे अधिक भारतीय आबादी है? तो भारतीय आबादी वाला सबसे बड़ा देश संयुक्त राज्य अमेरिका है। संयुक्त राज्य अमेरिका। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही आंसर। तो दिसंबर 2018 में दुनिया का सबसे ज़्यादा भारतीय अमेरिकी में थे और वही दूसरे स्थान पर अरब अमीरात भी था। संयुक्त राष्ट्र द्वारा हाल ही में जारी अंतर्राष्ट्रीय प्रवासन 2020 रिपोर्ट के अनुसार विश्व में 18 मिलियन से अधिक भारतीय प्रवासी हैं, जिसमें सर्वाधिक प्रवासी यूएई के 3.5 मिलियन और यूएसए से 2.7 मिलियन और सऊदी अरब से 2.5 मिलियन रहे हैं। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 130 में है, हाल ही में संसद की नई इमारत के निर्माण में बोली किसने जीत लिया है? तो संसद संसद भवन जो हाल ही में भी बन रहा है, उसके लिए टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड ने इसको बोली लगाई है। Tata projects limited, Tata project limited जो है वो 861.9 करोड़ रुपए की लागत से संसद की नई इमारत बनाने का ठेका हासिल किया है और इसका रख रखाव का काम भी शामिल किया है। एल एन डी डी लिमिटेड ने आठ सौ पैंसठ करोड़ रुपए की बोली लगाई थी, लेकिन टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड की बोली सबसे कम थी। सेंट्रल विस्टा पुनर्विकास परियोजना के तहत संसद भवन की त्रिकोणीय इमारत एक साझा केंद्रीय सचिवालय और राष्ट्रपति भवन से इंडिया गेट तक तीन किलोमीटर लंबे राजपथ के पुनर्विकास की परिकल्पना की गई है। अगला क्वेश्चन है 131 नंबर, वर्तमान में राष्ट्रीय महिला आयोग के प्रमुख कौन है? तो वर्तमान में राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रमुख जो है वो रेखा शर्मा है। तीन वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है इनका कार्यकाल। यह 7 अगस्त 2018 से रही है और अभी तक है और इनको 2021 तक, अगस्त 2021 में पुनः तीन वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है। ठीक है, उसके बाद है व्यवसाय करने की सरलता पर 2020 की रिपोर्ट के अनुसार भारत ने अपने क्रम में सुधार किया जो है 15 करोड़ रुपए, सॉरी वित्त वर्ष के 77 से तिरसठवां स्थान, वित्त वर्ष के 77 से तिरसठवां स्थान। तो विश्व के विश्व बैंक द्वारा ease of doing business ranking 2020 जारी किया गया है, जिसमें प्रथम स्थान किसका है? न्यूजीलैंड का है और भारत का तिरसठवां स्थान है, जबकि पहला इससे पहले सतहत्तरवां स्थान भारत का था। अगला क्वेश्चन 133 नंबर है, भारत के केंद्रीय बजट में संस्था संस्थागत कृषि साख का प्रवाह बढ़ाने के लिए वर्ष 2020 से 21 के लिए क्या साक्ष्य साख लक्ष्य रखा गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पंद्रह करोड़ रुपए, पंद्रह लाख करोड़ रुपए का लक्ष्य रखा गया है। अगला क्वेश्चन है, पीएम कुसुम योजना का उद्देश्य क्या है? तो पीएम कुसुम योजना का उद्देश्य जो है वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही आंसर। किसानों को डीजल और किरोसिन पर निर्भर निर्भरता समाप्त करना, पंप सेटों और ऊर्जा से जोड़ना। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 135, निम्न में से भारत का कौन सा व्यापारिक बैंक विश्व के शीर्ष 100 बैंकों में शामिल है? तो सबसे एसबीआई कौन सा है? SBI, State Bank of India. Option number B जो है वो सबसे बड़ा वाणिज्य बैंक है, जिसका राष्ट्रीयकरण 1955 में किया गया और इसका मुख्यालय मुंबई में है और वर्तमान में एसबीआई के अध्यक्ष जो है वो दिनेश कुमार खाड़ा है।
अगला क्वेश्चन 136 नंबर है, भारत सरकार ने 2020 से 21 के बजट में एक नई योजना निर्भाक, क्या है, निर्भीक, निर्भीक, निर्भाक नहीं सॉरी निर्भीक घोषित की है। अर्थव्यवस्था का निम्न में से कौन सा क्षेत्र इस योजना से लाभान्वित है? तो निर्भीक योजना से जो लाभान्वित है वो हो जाएगा इसका सही आंसर निर्यात क्षेत्र से। किससे? निर्यात क्षेत्र से। तो आम बजट जब आया था 20 से 21 के छोटे निर्यातकों के लिए बीमा कवर बढ़ाने के लिए और उनकी लागत को कम करने के लिए निर्भीक, यानी कि निर्भीक से ऐसे याद रखेंगे, निर्भीक और निर्यात विकास के लिए घोषणा की गई थी। अगला क्वेश्चन है एक सौ सैंतीस नंबर, इजराइल से शांति समझौता करने वाला पहला अरब देश बन गया है मिस्र। मिस्र जो है अगस्त 2020 में इजराइल और संयुक्त अरब अमीरात के मध्य शांति समझौता हुआ है। ऐसा करने वाला यूएई की खाड़ी क्षेत्र का पहला तथा तीसरा अरब देश है। इससे पूर्व सत्रह सौ उनासी में मिस्र और उन्नीस सौ चौरानवे में जॉर्डन ने इजराइल के साथ शांति समझौता किया था। अगला क्वेश्चन 138 नंबर है, देखते हैं क्या है। 138 नंबर क्वेश्चन, नागरिकता संशोधन कानून कब पारित हुआ? तो नागरिकता संशोधन कानून जो पारित हो गया वो 11 दिसंबर 2019 को पारित हुआ है। तो भारतीय नागरिकता संशोधन 11 दिसंबर 2019 को पारित किया गया है। इस कानून में बांग्लादेश, अफगानिस्तान, पाकिस्तान के छह अल्पसंख्यक समुदाय को भारतीय नागरिकता देने का प्रस्ताव है। अगला क्वेश्चन है एक सौ उनचालीस, भारत का तेरहवां प्रधान सॉरी भारत का तेरहवां प्रधान बंदरगाह किस राज्य में स्थापित किया जाने वाला है? तो भारत का तेरहवां प्रधान बंदरगाह जो स्थापित किया जाने वाला है वो महाराष्ट्र राज्य में। कहाँ? महाराष्ट्र में। इसे वधावन बंदरगाह के नाम से भी जाना जा रहा है। लैंडलॉर्ड प्रोटोल मॉडल के आधार पर इसका विकास किया जाएगा और वर्तमान में महाराष्ट्र में दो बड़े बंदरगाह कार्यरत हैं, नोहा सेवा और जवाहर नेहरू बंदरगाह एवं मुंबई पोर्ट। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 140, भारत की पहली स्वदेशी एंटी रेडिएशन मिसाइल का नाम है। तो भारत का पहली स्वदेशी एंटी रेडिएशन मिसाइल जो है वो रुद्रम है। कौन सा है? रुद्रम। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जिसको डीआरडीओ द्वारा बनाया गया है। किसके द्वारा? डीआरडीओ द्वारा। अब 10 क्वेश्चन मैथ से है जिसको हम कवर करते हैं। तो ये क्वेश्चन इसका 41 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर। एक बार हम आप लोगों को यहाँ पे ड्राइव कर देते हैं। तो इसमें दिया हुआ है कि ए का मान जो है, इसके लिए हम इस फार्मूला आता है, एक मिनट, इसका फार्मूला है सॉरी, इसका फॉर्मूला है two A B plus two A B बटा ए बी। तो इस पे आप लोग बना लेंगे तो इसका सही आंसर हो जाएगा आप लोगों का ए, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं कि एक शहर की जनसंख्या इतना है, यदि यह पाँच परसेंट की दर से सालाना बढ़ती है तो दो साल के बाद इसकी जनसंख्या क्या हो जाएगी। तो इसका हो जाएगा शहरी जनसंख्या दो साल बाद पूछ रहा है तो क्या करना है, कुछ नहीं, सिंपली इसको क्या करना है, पाँच परसेंट, पाँच परसेंट क्या होता है, बढ़ती है, पाँच परसेंट बढ़ने का मतलब एक सौ पाँच हो जाएगा और हंड्रेड, और परसेंटेज में निकालना है एक सौ पाँच, इसको दो साल का पूछ रहा है ना, तो एक सौ पाँच को दो से इसका स्क्वायर कर दीजिएगा और इससे मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, इसका सही आंसर आ जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक मिनट, सही आंसर हो जाएगा इसका ए। अगला क्वेश्चन है, अनुक्रम इतना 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 दिया हुआ है, मैं लुप्त संख्या ज्ञात करना है। तो लुप्त संख्या ज्ञात करना है तो ये रीजनिंग है, तो इसमें देख लें कि कैसे बनाया है। तो ऐसे बनाया है इसको, ये जो है चार इकाई चार, एक मिनट, ऐसे बनाया है, किसका है, वन इंटू टू का स्क्वायर। ठीक है, उसके बाद एटीन में आ जाइए, एटीन जो है टू इंटू थ्री का स्क्वायर, ऐसे ही बढ़ाते चला गया है। और इसके बाद जो होगा उसके बाद आप लोग मिसिंग नंबर निकाल लीजिएगा। अब इसका सही आंसर हम आपको बता दें, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक सौ अस्सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन एक सौ चौवालीस में, तो एक सौ चौवालीस में जो कह रहा है वो two N C three ratio N C two is equal to forty four ratio three हो तो एन का मान पूछ रहा है। तो एन का मान निकालना है, इसका आप लोग निकाल लेंगे, इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी आंसर, सी हो जाएगा इसका, सिक्स हो जाएगा इसका आंसर। अगला क्वेश्चन है, यदि m संख्याओं का औसत एन स्क्वायर और n संख्याओं का औसत m स्क्वायर है तो m प्लस एन संख्याओं का औसत पूछ रहा है। तो कुछ नहीं, सिंपली इसमें क्या करना है, एक फॉर्मूला है इसके लिए, M N square plus N M square बटा एम प्लस एन, बस इस पे बैठा दीजिएगा, आंसर आ जाएगा आपका। ठीक है, वैसे इसका आंसर जो हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, M N आ जाएगा। आप लोग ड्राइव कीजिएगा, इसमें आ जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स में है, क्वेश्चन आप लोग बना लेंगे, इसका हम आंसर सिर्फ बता देते हैं आपको। इसका सही आंसर हो जाएगा फोर्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर, वैसे तो है रीजनिंग, बहुत आसान रीजनिंग है। इसका सही आंसर हो जाएगा ए, दस। अगला क्वेश्चन है फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन का आंसर हो जाएगा ग्यारह दिन। फोर्टी एट, फोर्टी एट का आंसर हो जाएगा सी, फोर्टी एट का आंसर हो जाएगा सी, एक सौ पचपन डिग्री। देना चाहिए। फोर्टी नाइन का आंसर हो जाएगा बी, फोर्टी नाइन का बी हो जाएगा और फिफ्टी का हो जाएगा बी। तो आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। और इसका अगर आप लोग पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे telegram चैनल से जुड़ जाएं, जिसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो वहाँ से जाके आप इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले सेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।